प्रदेश में अब तक सबसे ज्यादा 100 कोरोना पॉजिटिव मरीज जयपुर में मिले हैं। यहां लगातार कोरोना पॉजिटिव के मामले सामने आने के बाद पुलिस प्रशासन और चिकित्सा विभाग सतर्क हो गया है। कोरोना के संक्रमण को रोकने के लिए चारदीवारी क्षेत्र में कर्फ्यू लगाकर सील कर दिया गया है। पेश है एक रिपोर्ट।
प्रदेश में सबसे ज्यादा कोरोना पॉजिटिव के मामले जयपुर के रामगंज से आने के बाद जयपुर जिला प्रशासन और अधिक सतर्क हो गया है। जिला कलेक्टर डॉक्टर जोगाराम ने आज रामगंज क्षेत्र का दौरा किया और चिकित्सा व्यवस्थाओं का जायजा लिया। इसी के साथ जयपुर पुलिस कमिश्नर आनंद श्रीवास्तव, अतिरिक्त पुलिस आयुक्त अजय पाल लांबा सहित विभिन्न स्थानीय जनप्रतिनिधियों ने आम लोगों से मेडिकल टीम को सहयोग करने की अपील की।
रामगंज क्षेत्र में कंटेनमेंट को और पुख्ता तरीके से करने और व्यवस्थाएं करने के संबंध में समीक्षा ली गई है। अभी प्रत्येक सात थाना क्षेत्रों में हर एक पर स्वास्थ्य विभाग की एक सैंपलिंग टीम रहेगी जो सैंपल्स का लगातार मॉनिटरिंग करेगी। आईएलआई के जो पेशेंट आ रहे हैं उनकी 100 परसेंट सैंपलिंग की जाएगी। प्रत्येक थाना क्षेत्र में लगभग 30 के आसपास जो फुल टीमें हैं वो नगर निगम की सैनिटेशन की टीमें काम करेगी।
देखिए, मैं इस वक्त बड़ी चौपड़ पर खड़ा हूं। मेरे ठीक पीछे विश्व प्रसिद्ध हवा महल है, जिसको काफी संख्या में पर्यटक देखने आते हैं। बिल्कुल इसी से सटा के इलाका है रामगंज, जो पिछले काफी दिनों से कोविड 19 के पॉजिटिव के मामलों के लिए चर्चा में है, लेकिन कल अचानक और सुर्खियों में आ गया जब यहाँ 39 लोग बाग कोविड 19 पॉजिटिव के मामले यहाँ निकल कर आए हैं। इसमें चिंता की बात यह है कि इनमें एक व्यक्ति एसएमएस मेडिकल कॉलेज की कैंटीन में काम करने वाला व्यक्ति भी है। अब यहाँ पर जो चिकित्सा की टीमें हैं, चिकित्सा विभाग की जो टीमें हैं, वो घर-घर जाके सर्वे कर रही हैं। आवश्यकता इस बात की है कि आम जन उनको सहयोग करे ताकि इस संक्रमण को और आगे फैलने से रोका जा सके। धर्मेश भारती, दूरदर्शन समाचार, जयपुर।